प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग पाठ 24 छंदांशी के विषय में अध्ययन करेंगे। इसके विषय में जानने का प्रयास करेंगे कि छंदांशी, छंद क्या है, छंद कौन-कौन से महत्वपूर्ण हैं। पिछली कक्षा में हमने छंद से संबंधित नियमों को पढ़ा, छंद की व्युत्पत्ति के संदर्भ में विभिन्न आचार्यों के द्वारा क्या कहा गया, छंद का लक्षण क्या है, इसके अतिरिक्त छंद के नियम क्या है, गण क्या है, यति क्या है, मात्रा क्या है, इन सभी विषयों पर हम लोग पिछली कक्षा में अध्ययन किए। प्रस्तुत अध्याय में हम जो महत्वपूर्ण छंद हैं, मात्रिक छंद है, वर्णिक आदि जो छंद हैं, उनके विषय में हम प्रस्तुत अध्याय में, इस अध्याय में अध्ययन करेंगे। मात्रिक छंदांश, मात्रिक छंद किसे कहते हैं? पूर्व कक्षा में बतलाया गया कि मात्रिक छंदों में मात्राओं का आश्रय लेकर के गणों की रचना की जाती है। इसके प्रत्येक गण में चार मात्रा होते हैं। इसमें मात्राओं का ही महत्व होता है। यहाँ मात्रिक छंदों के अंतर्गत केवल आर्या छंद का वर्णन किया गया है। छंद वर्णन के प्रसंग में ये आपको बतलाया गया था कि दो प्रकार के छंद होते हैं, वर्णिक छंद और मात्रिक छंद। वर्णिक छंद को वृत्त कहते हैं और मात्रिक छंद को जाति कहते हैं। यहाँ हम मात्रिक छंदों के विषय में अध्ययन कर रहे हैं कि मात्रिक छंदों में मात्राओं का महत्व होता है, मात्राओं की गणना की जाती है। मात्रिक छंद में प्रयुक्त जो गण होते हैं उसके प्रत्येक गण में चार मात्राएं होती हैं। वर्णिक छंद में जहाँ वर्णों की गणना होती है, वही मात्रिक छंद में मात्राओं की गणना होती है। यहाँ मात्राओं का महत्व है। प्रस्तुत पाठ में मात्रिक छंद के अंतर्गत केवल आर्या छंद का यहाँ वर्णन किया गया है। अब आर्या छंद किसे कहते हैं? मात्रिक छंदों का यह प्रतिनिधि छंद माना जाता है। इसका लय सामान्य रूप से है और इसके जो लक्षण है, लक्षण है यस्याह प्रथमे पादे द्वादश मात्रास्तथा तृतीयेपि अष्टादश द्वितीये चतुर्थ के पंचदश सार्याः। आर्या छंद के अंतर्गत जो छंद है इसके प्रत्येक पाद में, आर्या छंद के अंतर्गत जो भी श्लोक आते हैं इसके प्रत्येक पाद में अक्षरों की जो संख्या होती है वह भिन्न भिन्न होती है। समवृत्त छंद के अंतर्गत तो वर्णों की संख्या निश्चित होती है, किंतु आर्या छंद में वर्णों की संख्या प्रत्येक पाद में अलग अलग होती है। यस्याह प्रथमे पादे, यह एक मात्रिक छंद है, इसमें मात्राओं की गणना होती है। यस्याह प्रथमे पादे, इसके प्रथम पाद में द्वादश बारह मात्रा होती है, तथा तृतीयेपि, अर्थात प्रथम और तृतीय पाद में द्वादश मात्रा होती है और द्वितीय पाद में अठारह मात्रा होती है और चतुर्थ पाद के पंचदशार्या और चतुर्थ के अर्थात चतुर्थ पाद में पंचदश अर्थात पंद्रह अक्षर होती है। तो जिस छंद के प्रत्येक पाद में अलग अलग मात्राएँ हो, जैसे प्रथम पाद में बारह मात्रा, द्वितीय पाद में अठारह मात्रा, तृतीय पाद में बारह मात्रा और चतुर्थ पाद में, पाद से तात्पर्य है चरण, और चतुर्थ चरण में पंद्रह मात्राएँ होती है, वहाँ आर्या छंद होता है। गण के प्रसंग में बतलाया गया है कि इसके प्रत्येक गण में चार मात्राएँ होती हैं। वह चार मात्राएँ चाहे चारों अक्षर लघु हो, चाहे दो अक्षर दीर्घ हो, चाहे दो लघु एक दीर्घ हो, चाहे दो एक दीर्घ और दो लघु हो, ये इसके गण की पहचान होती है। श्लोक के माध्यम से देखते हैं, छंदों में सबसे महत्वपूर्ण है छंद के मात्राओं को लगाने का तरीका आना। आगे श्लोक है, यह श्लोक महाकवि कालिदास द्वारा रचित अभिज्ञान शाकुंतलम से लिया गया है कि आपरितोषाद विदुषाम न साधु मन्ये प्रयोग विज्ञानम बलवदपि शिक्षितानाम आत्मन्य प्रत्ययम चेतः। यह श्लोक आर्या छंद में निबद्ध है। अब आर्या छंद का नियम क्या है बतलाया गया, जिसके प्रथम पाद में द्वादश अक्षर हो, बारह अक्षर हो, तो श्लोक के ऊपर जो चिन्ह बनाए गए हैं गुरु और लघु के, वहाँ से देखोगे आ है तो आ क्या है, दीर्घ अक्षर है, तो उस पर दीर्घ का जो चिन्ह है यस के समान बनता है। तो दो प लघु है तो एक, दो एक तीन, री पे छोटी की मात्रा है तो उस पे लघु का चिन्ह हुआ। तो तो जो वर्ण है यह दीर्घ है तो उस पर दीर्घ का चिन्ह हुआ। शा, शा जो है वह दीर्घ है तो उस पर दीर्घ का चिन्ह लगा। तो आ परितोषाद विदुषाम, शाद में द हलंत है इसलिए वह शा के साथ ही जोड़ा जाएगा। विदुषाम, वी में छोटी ई है, लघु है तो लघु का चिन्ह है। दु, दु पे लघु का चिन्ह है और शाम अनुस्वार युक्त है और दीर्घ अक्षर है इसलिए उस पर दीर्घ का चिन्ह बना हुआ है। तो आ परितोषाद विदुषाम, यह प्रथम चरण है। इसके प्रथम चरण के मात्राओं को जोड़ेंगे तो बारह अक्षर आएँगे। जैसा पूर्व में बतलाया गया है, दीर्घ को दो अक्षर माना जाता है जिसके उच्चारण में दो काल का समय लगे, और लघु जिसके उच्चारण में एक काल का समय लगे उसको लघु कहते हैं। तो दीर्घ हुआ दो, लघु एक तीन, एक चार, चार दो छः, दो आठ, नौ, दस और दस दो बारह। विदुषाम का जो शाम है उस पे जो दीर्घ का चिन्ह है मिला के बारह अक्षर हुए। तो इस प्रकार से आर्या छंद के प्रथम चरण में बारह अक्षर हैं। इसी प्रकार से इसके जो तृतीय चरण है, तृतीय चरण में भी इसके देखेंगे, इसके प्रथम पाद में बारह मात्रा है, यही बारह मात्राएँ तृतीय पद में भी प्राप्त होती है। तो तृतीय पद जो है बलवदपि शिक्षितानाम, बलवदपि शिक्षितानाम, इसमें देखेंगे यहाँ पर भी बारह अक्षर प्राप्त होते हैं। ब ल व द पी, जिसमें लघु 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 लघु, शिक्षितानाम में शी पे लघु अक्षर है, क्षी जो है वह संयुक्त अक्षर है इसलिए यह दीर्घ अक्षर हुआ। ता जो है वह दीर्घ अक्षर है, नाम जो है म हलंत है इसलिए वो ना के साथ ही जुड़ेगा, वो भी दीर्घ अक्षर है। अगर हम इनको जोड़ते हैं तो इसमें भी बारह अक्षर प्राप्त होते हैं। इसी प्रकार से जो दूसरा पद है आपरितोषाद विदुषाम न साधु मन्ये प्रयोग विज्ञानम, न साधु मन्ये प्रयोग विज्ञानम में जब इसको आप जोड़ेंगे तो इसमें अठारह अक्षर प्राप्त होंगे। और चतुर्थ चरण जो है आत्ममन्य प्रत्ययम चेतः, इसके वर्णों को मात्राओं को गिनेंगे तो इसमें पंद्रह अक्षर प्राप्त होते हैं। इस प्रकार मात्रिक छंद का सबसे महत्वपूर्ण जो छंद है वह है आर्या छंद। और इसको पहचानने का तरीका, सबसे अच्छा तरीका यही है कि इसके प्रत्येक चरण में कितने अक्षर हैं, आप इसको समझ लें, इसको याद रखें। अगले छंद की तरफ बढ़ते हैं। अभी हमने मात्रिक छंदों का वर्णन पढ़ा। आपके अध्याय में, आपके इस पाठ में वर्णिक छंदों का वर्णन बहुतायात है। वर्णिक छंदों के अंतर्गत हम सबसे पहले एकादशाक्षरावृत्ति है, ग्यारह अक्षरों वाले जो छंद हैं हम उनका अध्ययन करेंगे। वर्णिक छंद जैसा कि पूर्व में बतलाया गया है, यह एक समछंद है, समवृत्त है। समवृत्त छंद अर्थात जिसके चारों चरणों में एक समान अक्षर होते हैं, वर्ण होते हैं। अर्थात ऐसा नहीं है कि इसके प्रथम चरण में अलग हो गए, दूसरे में अलग, तीसरे में अलग, ऐसा नहीं है। समवृत्त छंद के प्रत्येक चरण में अक्षरों की संख्या और उनके गणों की संख्या निर्धारित होती है और चारों चरणों में एक समान वर्ण होते हैं। हम पहला देखते हैं छंद क्या है, इंद्रवज्रा। इंद्रवज्रा छंद का लक्षण है स्यादिंद्र वज्रायदितौ जगौगह। छंद की यह पहचान होती है कि उसका जो छंद का लक्षण है वही उसका उदाहरण भी हो सकता है। तो इंद्रवज्रा छंद का लक्षण हुआ स्यादिंद्र वज्रा यदि तौ जगौगह, तौ जगौगह, यह इसका लक्षण है, इसका पहचान है। कह रहे हैं कि इंद्रवज्रा छंद के प्रत्येक चरण में तौ, तौ से मतलब तात्पर्य है तगण, तगण तौ है तो दो तगण, दो तगण ज से जगण और गौगह, गौगह अर्थात दो गुरुवर्ण, अर्थात इंद्रवज्रा छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः, आगे पीछे नहीं, क्रमशः दो तगण, एक जगण और अंत में दो गुरुवर्ण पाए जाते हैं। अर्थात जिस छंद के प्रत्येक चरण में दो तगण क्रमशः तगण, तगण, जगण और दो गुरुवर्ण पाए जाते हैं, वहाँ इंद्रवज्रा छंद होता है। अब इसके हम इसके उदाहरण में देखेंगे, उदाहरण में कैसे हमने इसके लक्षणों को प्रयोग किया है। तो यदि तौ जगौगह, दो तगण, तगण का चिन्ह क्या है? ताराज सोंत गुरु, जिसका सोंत गुरु ताराज जो है, तगण का जो आपको पहले ही एक लक्षण बतलाया गया था, यमाता राज भान सलगा, यमाता में ताराज आएगा तो तगण का जो चिन्ह है वह है दो गुरु वर्ण और एक लघु वर्ण। तो ये गो ये जो श्लोक है, इस श्लोक में देखेंगे कि गोष्ठे गिरिम सव्यकरेण धृत्वा। अगर आप एक चरण को पकड़ लेंगे तो बाकी के तीन चरणों को भी आप स्वतः समझ जाएंगे। तो ग में बड़े ओ की मात्रा है तो वह दीर्घ हुआ, संयुक्ताक्षर के साथ ठ पे दीर्घ की मात्रा है इसलिए वहां पे दीर्घ हुआ, गी छोटी है तो वहां लघु हुआ। तो ये दीर्घ और लघु का जो चिन्ह बना ये हुआ तगण। इसी प्रकार आगे है पुनः तगण है, दीर्घ दीर्घ और लघु। फिर है सव्य करेण, करेण में क्या है? जभान, जगण, दो तगण और एक जगण। जगण का चिन्ह क्या है? जभान। हाँ, तो जभान का चिन्ह क्या हुआ? लघु, दीर्घ और लघु। पुनः अंत में दो गुरु वर्ण होंगे, ध्री जो है उसके आगे का जो वर्ण है वो संयुक्ताक्षर है और संयुक्ताक्षर के पहले वाला वर्ण अगर लघु है तो दीर्घ हो जाएगा और दीर्घ है तो वो दीर्घ ही रहेगा, इसलिए दोनों वर्ण दीर्घ हो जाते हैं। तो यह इस छंद की पहचान है। अगर आप एक चरण में इस चिन्ह को लगाना सीख जाते हैं तो बाकी के चरणों में आप स्वतः उसको चिन्हों को लगाने का प्रयास करेंगे। इसका जो छंद का लय है महत्वपूर्ण ये है। आप जैसे जैसे छंदों के विषय में पढ़ेंगे आप यह महसूस करेंगे कि यदि आप छंदों के लय को पकड़ लेते हैं, तब भी आप छंद की पहचान कर सकते हैं। इंद्रवज्रा छंद का एक सुंदर छंद है, इसका लय है, श्लोक के माध्यम से देखते हैं। गोष्ठे गिरिं सव्यकरेण धृत्वा अरुष्टेन्द्रवज्राह विमुक्तवृष्टौ यो गोकुलं गोपकुलं च सुस्थं चक्रे सनो रक्षति चक्रपाणिः। एक सुंदर श्लोक है जो इंद्रवज्रा छंद का है। हम पुनः आगे एक और प्रसिद्ध श्लोक है, इसको केवल हम लय युक्त गा देते हैं, छंदगान कर देते हैं। अर्थो हि कन्या परकीयैव तामद्य संप्रेष्य परिग्रहीतुः। जातो ममायं विशदः प्रकामं प्रत्यर्पितन्यासैवान्तरात्मा। आगे हम पुनः उपेंद्र वज्रा छंद का हम यहाँ लक्षण देखते हैं। उपेंद्र वज्रा छंद यह भी ग्यारह अक्षरों का छंद है। इसका लक्षण है उपेंद्र वज्राजत जास्ततो गौः, अर्थात उपेंद्र वज्रा छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः जत जास्ततो गौः, अर्थात जगण जत जाह, जगण तगण जगण और अंत में गौह, दो गुरुवर्ण होता है। अर्थात उपेंद्र वज्रा छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः जगण तगण जगण और अंत में दो गुरुवर्ण प्राप्त होता है। अब आप इन गणों को खुद से प्रयास करिए कि कैसे इसको छंदों में लगाने का प्रयास किया जाएगा। श्लोक के माध्यम से आपको दिखलाया जा रहा है। श्लोक जो है अलम महीपाल तवश्रमेण, इसमें देखेंगे आप अलम में अलम महीपाल तवश्रमेण, इसमें ग्यारह अक्षर है, जिसमें प्रथम जो है जगण है, जभान जिसको कहते हैं, जगण का जो चिन्ह है लघु दीर्घ लघु, जगण तगण का है दो दीर्घ वर्ण और एक लघु वर्ण। पुनः जो जगण है वह एक लघु एक दीर्घ और लघु और अंत में दो गुरु वर्ण है। यह जगण का चिन्ह हुआ। श्लोक जो है यह भी एक सुंदर श्लोक है और इंद्रवज्रा और उपेंद्र वज्रा दोनों का लय एक समान ही होता है सामान्यतया। उपेंद्र वज्रा का जो लय है, छंदगान है, उसको हम देखते हैं। अलम महीपाल तव श्रमेण प्रयुक्तमप्यस्त्रमितो वृथा स्यात्। न पादपोन्मूलन शक्तिरंहः शिलोच्चये मूर्छितमारुतस्य।
यह उपेंद्र वज्रा छंद का उदाहरण है। और लक्षणों को घटित कराने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप श्लोकों पर स्वयं उसका प्रयास करें और उसके गणों को, सबसे महत्वपूर्ण है गणों के क्रम को ध्यान में रखना। उपेंद्र वज्रा का जो गण का क्रम है, जगण, तगण, जगण और अंत में दो गुरुवर्ण है। श्लोक में आप देखेंगे उसी तरीके से गणों को क्रम से लगाया गया है। अगले छंद की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला छंद है शालिनी छंद। यह भी ग्यारह अक्षरों वाला छंद है। शालिनी छंद का जो लक्षण है, शालिन्युक्ता मतौ तगौ गोब्धि लोकैः। शालिन्युक्ता तौ तगौ गोब्धि लोकैः। कह रहे हैं शालिनी छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः मतौ मतौ तगौ, मगण, तगण तगण और अंत में दो गुरु वर्ण होते हैं। मतौ में मगण हुआ और तौ से तगण हुआ। पुनः तगौ में त से तगण को लिया जाएगा। तगण से तात्पर्य है कि तगण के अंतर्गत दो दीर्घ वर्ण और एक लघु वर्ण आता है। तो शालिनी छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः मगण, तगण तगण और अंत में दो गुरु वर्ण आते हैं। इसमें चार और सात अक्षर पर यति होता है। यति से तात्पर्य क्या है? जहाँ पे जिह्वा सामान्य रूप से स्वयं ही रुक जाती है, उसको यति कहते हैं। श्लोक को देखते हैं। श्लोक है, अंहो हंति ज्ञान वृद्धिं विधत्ते। आप देखेंगे अंहो हंति, जिह्वा अपने आप यहाँ रुक रही है तो यहाँ पे यति हुआ, इन चार अक्षरों पर यति हुआ। अंहो हंति ज्ञान वृद्धिं विधत्ते, धर्मं दत्ते काममर्थं च सूते, मुक्तिं दत्ते सर्वदोषास्यमाना, पुंसां श्रद्धा शालिनी विष्णु भक्ति। यह शालिनी छंद का छंदगान है, लय है। और शालिनी छंद का जो लक्षण है, जो पहचान है, वह प्रस्तुत श्लोक में घटित कराया गया है। आप उसको लगाने का प्रयास करें, वह उसी क्रम में इसमें छंदबद्ध है, गणों को उसी क्रम में बद्ध किया गया है। अगले छंद की तरफ बढ़ते हैं। अगला छंद है रथोद्धता छंद। यह भी एकादशाक्षर वृत्ति है, यह भी ग्यारह अक्षरों वाला छंद है। आप देखेंगे कि कई छंद जो ग्यारह अक्षरों वाले ही हैं, किंतु उनमें गणों के क्रम में भेद है।
अक्षर तो एक समान है, किंतु गणों के क्रम में भेद होने से उनके लय में, उनके छंदगान में भी परिवर्तन हो जा रहा है। तो रथोद्धता छंद का जो लक्षण है, रान्नाराविह रथोद्धता लगौ, कि रथोद्धता छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः रान्ना रा से रगण, न से नगण और पुनः रान्नारा र से रगण और अंत में लगौ, अर्थात एक लघु और एक गुरुवर्ण होता है। अर्थात रथोद्धता छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः रगण, नगण, रगण और लघु और गुरुवर्ण होता है और इस छंद के अंत में यति होता है। जैसे कई श्लोकों में श्लोक के मध्य में यति होता है, लेकिन यहाँ श्लोक के अंत में ही यति होता है। लक्षण को उदाहरण के रूप में देखते हैं। इस छंद का जो उदाहरण है, किं त्वया सुभट दूरवर्जितं नात्मनो न सुहृदां प्रियं कृतं यत्पलायन परायणस्य ते याति धूलिरधुना रथोद्धता। प्रस्तुत श्लोक में रथोद्धता छंद के लक्षण को घटलाया गया है कि रगण, रगण का जो है राजभा, राजभा का चिन्ह क्या हुआ? दीर्घ लघु दीर्घ। नगण, नगण क्या है? मस्ति गुरु त्रिलघुश्च नकारो। यह जो श्लोक है इसमें गणों के चिन्ह का वर्णन है। नगण से तात्पर्य है नसल, जिसके तीनों अक्षर लघु होते हैं, और पुनः रगण आता है राजभा दीर्घ लघु दीर्घ। यही क्रम बाकी तीन और अन्य चरणों में भी इसी क्रम में प्राप्त होता है। इसको आप स्वयं लगा के घटित कराकर अभ्यास करने का प्रयास करेंगे। अगले छंद की तरफ बढ़ते हैं। अगला छंद द्वादशाक्षरावृत्ति, बारह अक्षरों वाला छंद है, वंशस्थ छंद, जिसके श्लोकों को हमने किरातार्जुनीयम के श्लोकों को पढ़ते समय हमने पढ़ा है। वंशस्थ छंद का लक्षण है जतौ तु वंशस्थमुदीरितं जरौ, अर्थात वंशस्थ छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः जतौ जरौ यह प्राप्त होते हैं। जतौ से तात्पर्य है जगण तगण, और जरौ से तात्पर्य है जगण और रगण। तो वंशस्थ छंद के सबसे पहले वंशस्थ छंद में के प्रत्येक चरण में द्वादश अक्षर होते हैं और इसमें जो गणों का क्रम है वह है जगण तगण जगण और रगण होता है, और इसके प्रत्येक चरण में द्वादश अक्षर प्राप्त होते हैं और पाद के अंत में अर्थात इसके प्रत्येक चरण के अंत में यति होता है। तो वंशस्थ छंद बहुत ही सुंदर छंद है। अधिकांश कवियों ने, भारवी आदि अधिकांश कवियों ने, केवल भारवी ही नहीं अपितु अन्य भी बहुत से कवियों ने अपने ग्रंथों में वंशस्थ छंद का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। इसका हम उदाहरण देखते हैं।
किरातार्जुनीयम का यह प्रथम श्लोक है। श्रियः कुरूणाम अधिपस्य पालिनीं प्रजासु वृत्तिं यमयुङ्क्त वेदितुं सवर्णलिंगी विदितः समाययौ युधिष्ठिरं द्वैतवने वनेचरः। प्रस्तुत श्लोक में वंशस्थ का जो लक्षण है, जगण, तगण, जगण और रगण, यह चार गण प्राप्त होते हैं। इसको हम पहले चरण में देखते हैं। श्रिय कुरुणाम अधिपस्य पालिनीम। श्रिय में जगण आता है, पहले जगण है, जभान, लघु, दीर्घ लघु, फिर तगण है, दीर्घ दीर्घ लघु, पुनः जगण है, लघु दीर्घ लघु, और पुनः दीर्घ लघु और दीर्घ प्राप्त होता है। रगण, राजभा, अंतिम जो है वो राजभा है। इसी पर तरीके से अन्य चिन्ह भी बाकी के तीन चरणों में दिखाई पड़ता है। आप उसको लक्षण घटित करा के अभ्यास करने का प्रयास करेंगे। अगला छंद है तोटक छंद। यह भी द्वादश अक्षर वाला छंद है। इसके प्रत्येक चरण में बारह अक्षर होते हैं। इसका लक्षण है यह तोटकमम्बुधि सई प्रथितम, अर्थात अम्बुधि सही प्रथितम। अम्बुधि कितने होते हैं? चार। अम्बुधि मतलब सागर। सागर चार पाए जाते हैं प्रमुख रूप से। इस विश्व में चार ही सागर हैं। तो कह रहे हैं जिस छंद के, तोटक छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः सही सगण, क्रमशः चार सगण, अम्बुधि मतलब चार, चार क्या है? सही सगण, अर्थात कोई अन्य गण नहीं है, एक ही गण है, वह चार बार आया है, और वह गण कौन सा है? सगण। सोंत गुरु, जिसका अंतिम अक्षर गुरु होता है, दीर्घ होता है। तो तोटक छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः चार सगण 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 होते हैं। इसके प्रत्येक चरण में द्वादश अक्षर होते हैं और चरण के अंत में यति होता है। बहुत सुंदर ये छंद है और प्रायः हमारे अधिकतर जो हमारे स्तोत्र ग्रंथ हैं उसमें यह छंद प्राप्त होता है। इसके उदाहरण को देखते हैं। बहुत सुंदर इसका छंद लय है। जय राम सदा सुखधाम हरे, रघुनायक सायक चाप धरे, भववारण दारण सिंह प्रभो, गुण सागर नागर नाथ विभो। यह लय जो हमारे स्तोत्र में मधुराष्टकम है, उस वह भी तोटक छंद में निबद्ध है।
अब हम इसमें लक्षण को घटित करते हैं कि जिसमें चार सगण हो, सगण अर्थात जिसके अंतिम अक्षर दीर्घ हो, तो सगण में देखेंगे जय राम, तो जयरा जो है वह लघु लघु और दीर्घ सगण है। पर इसी तरीके से आगे की जो तीन और हैं वह भी सगण ही है, वही चिन्ह आगे जा रहा है और यही सगण चिन्ह पूरे छंद में है, पूरे श्लोक में यही सगण चिन्ह का ही प्रयोग हुआ, क्योंकि एक ही गण का प्रयोग है। एक गण पर आधारित जो यह छंद है वह है तोटक, और वह छंद का जो प्रमुख गण है वह है सगण। यह सबसे प्रमुख छंद है। धन्यवाद।